तो नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी को अपने इस वीडियो में जिस औषधि पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ, उस औषधि पौधे का नाम है बाकुची। इसको बाकुची के नाम से जाना जाता है, बाकुची या सोमराजी इसका नाम है। और दोस्तों, आज मैं इसके कुछ बेहतरीन प्रयोग बताने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि इसी तरीका की औषधियों संबंधित वीडियो आपको देखने को मिलते रहें।
बता रही तो बागची कैसी उत्पन्न होगी? हैं? कैसा ना? बैठ जा बैठ जा सारे।
ये बाकुची के इस तरह फूल होते हैं।
हाँ इतने बस ऐसे ऐसे।
दोस्तों, बाकुची का पौधा अपने आप में औषधि गुणों से भरपूर है और ayurveda में इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा चर्म रोग को दूर करने के लिए किया जाता है।
तो हम बना देंगे।
तो जिस किसी को भी दाद की, खाज की, खुजली की, पामा की, छाजन या अकौता की शिकायत है, सोराइसिस की बीमारी है, तो आप इस बाकुची के बीजों का ज़रूर प्रयोग करें।
ठीक है बागची में ध्यान रखे रे अभी तो आएगा बनाना बागची।
दोस्तों, या फिर कोई भी एलर्जी या चर्म रोग से संबंधित कोई भी शिकायत हो, सफ़ेद दाग हो या कुष्ठ रोग हो, तो उसमें भी आप बाकुची का प्रयोग कर सकते हैं।
हो चाहे जितनी कार फेंक दे हर साल होगा बागची। हाँ।
खून खराब हो गया है या बवासीर की शिकायत है तो भी आप बाकुची का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत अच्छी औषधि है।
मिलता है।
आज मैं इसका कुछ औषधि प्रयोग बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये जो फूल दिख रहे हैं ना, नीले नीले कलर के, इसमें फल लगते हैं, जो काले काले बीज होते हैं, वे बीज बाकुची के नाम से प्रसिद्ध होते हैं।
ayurveda में जितनी भी औषधियाँ हैं ना सफ़ेद दाग के ना नंबर वन औषधि है।
इन बीजों का अगर आप अभ्यंतर सेवन करते हैं, अगर इसका खाने में उपयोग करते हैं, तो फिर इसका शोधन करना पड़ता है।
हाँ इसके अलावा कोई सफ़ेद दाग है इसके साथ आना चाहिए खोजा लेकिन यह नंबर वन है।
शोधन कैसे करेंगे? बाकुची के बीजों को लेकर के आप गौमूत्र में भिजाइए और रोजाना नया गौमूत्र डालते जाइए, पुराना फेंकते जाइए। इस तरह आप लगातार सात दिन आप बाकुची के बीजों को गौमूत्र में भिगो करके, मसल करके, बाहर निकाल करके सुखा लेना है।
खून को शुद्ध कर
ये बाकुची के बीज इस तरह शुद्ध किए जाते हैं। अगर आप बाकुची के बीजों को या अगर गौमूत्र में नहीं भिगोना चाहते तो फिर अदरक के स्वरस में भिगो कर भी शुद्ध कर सकते हैं। दोस्तों, फिर इसका अगर आप चूर्ण बना लेते हैं और चूर्ण अगर आधी आधी चम्मच सुबह शाम सेवन करते हैं तो फिर ये आपके सफ़ेद दाग में बहुत ज़्यादा लाभकारी है। शरीर में होने वाले किसी भी प्रकार के चर्म रोग को ये दूर कर देता है, चाहे सफ़ेद दाग हो, दांत खाज खुजली, पामा छाजन अकोता, एक्जिमा की शिकायत हो या फिर आपका खून ही खराब क्यों ना हो, रक्त विकार को ये एकदम ठीक करता है बाकुची के शुद्ध बीजों का चूर्ण।
ठीक रहते है। हमें तो मिल
अगर आपको सफ़ेद दाग और कुष्ठ यानी गंगेरन की शिकायत है तो आप फिर बाकुची के बीजों में आप अपामार्ग और तुलसी स्वरस को में फेंट करके एक लेप सा बना लें और उस लेप को अगर आप सफ़ेद दाग पे लगाते हैं, गंगेरन पे लगाते हैं, यानी कि गलत कुष्ठ पे लगाते हैं, तो भी ये उसको भी ठीक करने में बहुत ज़्यादा सहायक है।
चार पाँच साल कैसे मिलते हाँ। दे।
जिनको श्वास रोग की शिकायत है, श्वास रोग में आप थोड़ी शुद्ध बाकुची के बीजों का चूरन, हल्दी चूरन और आप द्रोण पुष्पी का चूरन, इन तीन चूरन को लेकर के अगर शहद के साथ सेवन करते हैं तो फिर ये आपके श्वास रोग में, अस्थमा जिसको दमा बोला जाता है, उसमें ये बहुत ही ज़्यादा पेटेंट योग है और आपके एक दो खुराक में ही श्वास रोग दब जाता है। दोस्तों आप इसका ज़रूर प्रयोग करें और लाभ उठाएं, क्योंकि ये एक बहुत ही बेहतरीन औषधि है। एलर्जी को, चर्म विकार को और दांत खाज खुजली को, सोराइसिस, पामा, छाजन, सफ़ेद दाग को इसको नष्ट कर सकते हैं। बवासीर दूर होती है और श्वास रोग भी दूर होता है। दोस्तों रक्त विकार हो गया है, खून को शुद्ध करना है तो भी आप इसके बीजों का प्रयोग कर सकते हैं। इनके पत्तों को पीस करके अगर चेहरे पर लिप लगाते हैं तो चेहरे की जो आंखों के नीचे कालमा हो जाती है, कील मुहासे हो जाते हैं, सफ़ेद दाग से लद्दुर हो जाती है, वो सब खत्म करके चेहरे में गोरापन लाती है। ये बाकुची के बीज और बाकुची का पौधा, जड़, ये सर्व अंग उपयोगी है। आप जरूर।